नमस्कार दोस्तों, GKArjunsir YouTube channel पे आपका एक बार फिर स्वागत है। मिशन tgt परीक्षा 2021 नागरिक शास्त्र और प्रैक्टिस सेट 47 में। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। वीडियो प्रारंभ करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अभी तक आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन की घंटी को क्लिक करना ना भूलें, ताकि जब भी मैं अगला वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। हाँ, इससे पिछले अगर आप लोग प्रैक्टिस सेट 46 तक देखना चाहते हैं तो उसका एक प्लेलिस्ट बना हुआ हमारे चैनल पर जिसका नाम है UP TGT नागरिक शास्त्र के नाम से, तो उसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ, वहां से जाकर इससे पिछले 46 प्रैक्टिस सेट भी आप लोग देख सकते हैं। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। क्वेश्चन नंबर 1 है इसमें, निम्नलिखित में से किसने कल्याणकारी राज्य की अवधारणा को प्रतिपादित किया? कल्याणकारी राज्य की अवधारणा को प्रतिपादित किया, तो किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया था ये? तो ये प्रतिपादित किया गया था टी एच ग्रीन द्वारा, टी एच ग्रीन द्वारा। क्वेश्चन नंबर 2 है, किसने कहा अधिकार विवेक पर आधारित वह मांग है जिसे समाज मान्यता देता है तथा राज्य द्वारा लागू किया जाता है? तो ये कथन किसका है? तो इसमें आंसर होगा बी, बोसांके का। ये कथन किसका है? बोसांके का। क्वेश्चन नंबर 3 है, निम्नलिखित में से कौन संरचनावादी नहीं है? तो इसमें नहीं पूछा है, संरचनावादी नहीं है। दिया है ग्रीन, दुर्खिम, वेबर, मार्क्स। तो इसमें ग्रीन जो है संरचनावादी नहीं है। क्वेश्चन नंबर 4 है, निम्नलिखित में से कौन सा एक कथन ग्रीन के बारे में गलत कहा गया है? तो ग्रीन के बारे में गलत कहा गया है कौन सा कथन है? तो इसमें आंसर होगा बी, ग्रीन बहुलवादी है। ये कथन जो है गलत है, ग्रीन बहुलवादी नहीं है। क्वेश्चन नंबर 5 है, हमारी सामाजिक व्यवस्था का न्याय मुख्यतः इस बात पर आधारित है कि समाज में मूलभूत अधिकार तथा कर्तव्य कैसे हैं तथा समाज के विभिन्न क्षेत्रों में आर्थिक अवसर और सामाजिक परिस्थितियां कैसी हैं, यह किसने कहा? तो ये कहा था, किसने कहा था? तो ये कहा था जॉन रॉल्स ने। आंसर हो जाएगा बी इसमें, जॉन रॉल्स।
क्वेश्चन नंबर छह है, नागरिक को काम करने का अधिकार है, उसे अस्तित्व के साधनों के अभिगमन से वंचित करने का आशय है, उसे उस चीज से वंचित करना जो उसके व्यक्तित्व के विकास को संभव बनाती है। यह किसने कहा? तो यह किसने कहा था? तो ये कहा था लास्की ने। आंसर इसमें होगा सी, लास्की ने। क्वेश्चन नंबर सात है, जिन्हें हम सही तौर पर अधिकार कहते हैं वे वास्तव में सही तौर पर कहलाए जाने वाले कानून की रचनाएं हैं। अधिकारों की यह परिभाषा किससे संबंधित है? तो अधिकारों की यह परिभाषा संबंधित है किससे? बेंथम से। आंसर होगा सी इसमें, बेंथम से। क्वेश्चन नंबर आठ है, अधिकारों का महत्व केवल कर्तव्यों के संसार में ही होता है, यह किसका कथन है? यानी अधिकारों का जो महत्व है केवल कर्तव्यों के संसार में ही होता है, यह किसका कथन है? तो यह कथन है वाइल्ड का। आंसर इसमें सी होगा, वाइल्ड का। क्वेश्चन नंबर नौ है, अधिकार इसलिए लागू किए जाते हैं क्योंकि वे अधिकार हैं, और वे अधिकार इसलिए नहीं लागू किए, लागू नहीं है कि उसे लागू किया गया है। तो यह कथन संबंधित है अधिकारों के, यानी किस अधिकारों के सिद्धांत से यह कथन संबंधित है? तो ये संबंधित है नैसर्गिक सिद्धांत से। आंसर इसमें बी होगा, नैसर्गिक सिद्धांत से। क्वेश्चन नंबर दस है, निम्नलिखित में से कौन एक अधिकारों के कानूनी सिद्धांत का समर्थक नहीं है? अधिकारों के कानूनी सिद्धांत का समर्थक नहीं है। तो अधिकारों के कानूनी सिद्धांत का समर्थक नहीं है, इसमें हाफ्स दिया है, बेंथम, जॉन ऑस्टिन, लाक। तो इसमें आंसर होगा डी, लाक जो है अधिकारों के कानूनी सिद्धांत के समर्थक नहीं है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, पैन ऑप्टिकन निम्नलिखित में से किसका आदर्श उदाहरण है? पैन ऑप्टिकन ये किसका उदाहरण है? तो ये उदाहरण है जेल का। इसमें आंसर होगा ए, जेल का। क्वेश्चन नंबर बारह है, वैधानिक अधिकारों के पीछे कौन सी शक्ति है? तो वैधानिक वैधानिक अधिकारों के पीछे कौन सी शक्ति है? तो वैधानिक अधिकारों के पीछे जो शक्ति है वो है कानून की शक्ति। आंसर इसमें ए होगा, कानून की शक्ति। क्वेश्चन नंबर तेरह है, व्यक्ति का वह अधिकार जो उसे सहज ही प्राप्त है, जिससे उसे वंचित नहीं किया जा सकता और न ही उसे स्थानांतरित किया जा सकता है, तो वह अधिकार है प्राकृतिक अधिकार। प्राकृतिक अधिकार, बी आंसर होगा इसमें। क्वेश्चन नंबर चौदह है, अधिकारों के कानूनी सिद्धांत की वकालत करने का श्रेय जाता है। अधिकारों को जो कानूनी सिद्धांत है उसकी वकालत करने का श्रेय किसे जाता है? तो ये श्रेय जाता है, दिया है ऑप्शन देखिए, लाक को, कि आस्टिन को, कि पाउंड को, कि ग्रेसियस को। तो इसमें आंसर हो जाएगा बी, आस्टिन को। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, अन्य सभी अधिकार मूलतः निकले हैं। अन्य सभी अधिकार जो है मूलतः निकले हैं, ये निकले हैं प्राकृतिक अधिकारों से। तो इसमें आंसर ए होगा, प्राकृतिक अधिकारों से। क्वेश्चन नंबर सोलह है, निम्नलिखित में से कौन अधिकारों का सर्वाधिक पुराना सिद्धांत है? कौन जो है अधिकारों का सर्वाधिक पुराना सिद्धांत है? तो वह है प्राकृतिक अधिकारों का सिद्धांत। सी आंसर होगा इसमें, प्राकृतिक अधिकारों का सिद्धांत। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, शिक्षा और सेवा योजन के अधिकार हैं। शिक्षा और सेवा योजन के अधिकार हैं, तो ये अधिकार कैसे हैं? तो ये हैं सकारात्मक अधिकार। डी आंसर होगा इसमें, सकारात्मक अधिकार। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह है, अधिकार संबंधी सबसे पुराना सिद्धांत क्या है? तो अधिकार संबंधी सबसे पुराना सिद्धांत है प्राकृतिक। आंसर बी होगा इसमें, प्राकृतिक। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, कौन सा सिद्धांत मानता है कि अधिकार राज्य द्वारा निर्मित है? अधिकार जो है राज्य द्वारा निर्मित है, तो वह सिद्धांत है कानूनी सिद्धांत। ए आंसर होगा इसमें, कानूनी। क्वेश्चन नंबर बीस है, शक्ति और प्राधिकार में निर्भेदक तत्व क्या है? तो शक्ति और प्राधिकार में निर्भेदक तत्व क्या है? तो वह है वैधता। आंसर इसमें बी होगा, क्या है? वैधता।
क्वेश्चन नंबर 21 है, प्राकृतिक अधिकारों के सिद्धांत की पुष्टि की गई है। जो प्राकृतिक अधिकार हैं उसके सिद्धांत की जो है पुष्टि की गई है, तो ये पुष्टि की गई है केवल कुछ उदारवादियों द्वारा, केवल कुछ उदारवादियों द्वारा। क्वेश्चन नंबर 22 है, निम्न में से कौन एक अधिकार का लक्षण नहीं है? तो अधिकार का लक्षण नहीं है तो वह है समाज का संरक्षण। आंसर होगा इसमें डी, समाज का संरक्षण। क्वेश्चन नंबर 23 है, लाक के अनुसार प्रकृति से राज्य के लोग केवल इसका उपभोग करते थे। तो ये किसका उपभोग करते थे? तो प्राकृतिक अधिकार का। बी आंसर होगा इसमें प्राकृतिक अधिकार का। क्वेश्चन नंबर 24 है, प्राकृतिक अधिकारों के सिद्धांत की मान्यता है कि, क्या मान्यता है कि अधिकार पूर्व नागरिक समाज से आते हैं। बी आंसर होगा इसमें। क्वेश्चन नंबर 25 है और अंतिम क्वेश्चन है, इन विचारकों में से कौन प्राकृतिक अधिकारों के सिद्धांत से संबंधित है? तो प्राकृतिक अधिकारों के सिद्धांत से संबंधित है तो वह है लाक। ये आंसर होगा इसमें। तो ये थे क्वेश्चन आज के लिए। तो उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आए तो इसको लाइक करें, अपने दोस्तों के अधिक से अधिक शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम। मिलते हैं अगले वीडियो में।